हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करने एक ipo की जो कि कल लॉन्च होने वाला है, यानी कि 7 अप्रैल को ये ipo open होगा और इसमें आप पैसा लगा सकते हैं 9 अप्रैल तक। तो macrotech developers का असली नाम lodha developers है। ये मुंबई बेस्ड है और अपना ipo लाने वाले हैं 7 अप्रैल को। रियल एस्टेट सेक्टर में बहुत सारे पीयर्स हैं लोढ़ा के लिए। इनमें से कुछ हैं Godrej properties, Sunteck realty, Oberoi realty etcetera. क्या मैक्रोटेक या lodha developers का ipo एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी के हिसाब से अच्छा है? क्या ऑब्जेक्टिव है इस ipo का? lodha developers के ऊपर कुछ कोर्ट केसेस भी चल रहे हैं, इनका फाइनेंशियल रिकॉर्ड कैसा है, ये सब आज के वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को दबाइए ताकि मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, अगर आपको घर बैठे पैसा कमाना है और शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करनी है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है एंजल ब्रोकिंग का डीमैट अकाउंट। यहाँ आपको पहले साल AMC free मिलता है, साथ ही साथ आपका जो ब्रोकरेज है वो 20 रुपीज़ पर डील मिलता है, यानी कि आपका 20 रुपीज़ पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आप हमारी रेफरल लिंक से अकाउंट ओपन कराते हैं तो हम आपको अपने प्राइम टेलीग्राम चैनल में भी ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम आपको अभी अप्रैल में जो भी लोग हमारे साथ अकाउंट ओपन कराएंगे तो हम उनको 100 रुपीज़ का कैशबैक भी देंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर चेक करिए और अगर कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं macrotech developers के बायो के बारे में कि ये कहाँ की कंपनी है, क्या करती है। तो मुंबई या महाराष्ट्र में रहने वाले व्यूअर्स के लिए लोढ़ा एक बहुत ही सुना हुआ और जाना पहचाना नाम है। लोढ़ा के बिल्डिंग्स, एड्स और सबसे ज़्यादा उनके टेलीकॉलर्स का कॉल तो ऑलमोस्ट सबको आ चुका है। हर दिन इनके ग्रुप का कोई ना कोई प्रोजेक्ट लॉन्च का न्यूज़ आता है। लोढ़ा के पास अलग अलग सेगमेंट हैं, सेगमेंट के लिए ग्रुप्स हैं, जैसे लोअर मिडिल इनकम ग्रुप के लिए अलग और प्रीमियम एंड लग्जरी सेगमेंट के लिए अलग। लोढ़ा का सेल्स टीम को बैक करता है उनका कंट्री वाइड डिस्ट्रीब्यूशन टीम। इसके साथ साथ मिडिल ईस्टर्न देशों में भी लोढ़ा का प्रेजेंस एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। Under the logistic and industrial park portfolio, it has planned to develop an industrial park of over 800 acres of land near Palava. However, the commercial real estate portfolio includes projects like corporate office, IT campuses and boutique office spaces. अगर 31 दिसंबर 2020 तक की बात करें तो इन्होंने लगभग 91 प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिए हैं, जो कि 77.22 मिलियन स्क्वायर फीट का एरिया होता है। साथ ही साथ 59.13 मिलियन स्क्वायर फीट का अफोर्डेबल हाउसिंग सेगमेंट में भी इन्होंने अपना काम कंप्लीट किया है। तो अब पहले बात करेंगे इस इशू का ऑब्जेक्टिव क्या है, कंपनी को ipo क्यों लाना पड़ रहा है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। इशू ऑब्जेक्टिव, ipo से आने वाला पैसा कहाँ यूज़ किया जाएगा लोढ़ा के DRHP के हिसाब से। पहली बात है बोरोइंग को कम करने में, यानी डेट चुकाने में, यानी कि जो कर्जा इन्होंने ले रखा है उसको चुकाने में ये इस पैसे का यूज़ होगा। दूसरी चीज़ है नया लैंड खरीदने के लिए, यानी कि नई नई ज़मीन खरीदेंगे और उस पर अपने प्रोजेक्ट्स बनाएंगे।
तीसरा है जनरल कॉर्पोरेट एक्सपेंसेस, यानी थोड़े छोटे मोटे खर्चे जो होते हैं जनरल एक्सपेंस में उसके लिए। तो सवाल ये है कि क्या ipo का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव सिर्फ डेट रिड्यूस करना है, और अगर नई ज़मीन खरीदने के लिए कंपनी को ipo का पैसा चाहिए तो बार बार तो ipo ला नहीं सकती। तो क्या आने वाले दिनों में जब कंपनी को दूसरे प्रोजेक्ट के लिए ज़मीन खरीदना पड़ेगा तब क्या करेगी? क्या इन्वेस्टर से पैसे उठाने में प्रॉब्लम है लोढ़ा को? इसका जवाब उनके फाइनेंशियल रिजल्ट में दिखेगा। तो अब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये मैंने lodha developers की पिछले 3 साल के रिजल्ट मैंने आपके सामने रखे हैं। और वैसे तो आप चाहें तो इनके DRHP में जाके खुद बहुत ज़्यादा चेक कर सकते हैं, लेकिन एक छोटा सा सैंपल मैं आपको दिखाऊंगा और इनका प्रॉफिट की मैं बात करूंगा कि किस तरीके से इनका प्रॉफिट का सीन चल रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मार्च 2018 में इनका जो टोटल रेवेन्यू था वो था 1,37,265 मिलियन रुपीज़। अगर इनके प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2018 में वो था 17,893 मिलियन रुपीज़, यानी कि परसेंटेज टर्म्स में बात करें तो प्रॉफिट था 13% के आसपास, जो कि मार्च 2019 में थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है 13.7, लेकिन उसके बाद मार्च 2020 में ये सिर्फ 5.9% रह गया। और वहीं अगर मार्च 2020 से लेके अगर दिसंबर 2020 तक की बात करें 9 महीने की, तो इनका जो प्रॉफिट जो चल रहा था अच्छा खासा वो सीधा लॉस में कन्वर्ट हुआ है, यानी 2643 करोड़ का लॉस चल रहा है, यानी कि पॉजिटिव से सीधा नेगेटिव में जंप किए हैं, प्रॉफिट से सीधे लॉस में। तो इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि फाइनेंशियल ईयर 21 के लास्ट 9 मंथ में लोढ़ा नेगेटिव प्रॉफिट यानी लॉस हुआ है, उनका कैश इनफ्लो नेगेटिव है, यानी कंपनी स्ट्रेस में है। फाइनेंशियल ईयर 20 में इनका ग्रोथ रेट नेगेटिव हुआ था। ये फाइनेंशियल स्ट्रेस एक ऐसा रीज़न, इसकी रीज़न की वजह से लोढ़ा को एक्सटर्नल इन्वेस्टर के पास से पैसा उठाने में दिक्कत हो रही है। क्या यही रीज़न है कि लोढ़ा ने ipo लाने का फैसला किया है? अब अगर बात करते हैं रिस्क फैक्टर की कि अगर आप इसमें पैसा लगाते हैं तो क्या क्या रिस्क आपको बियर करनी पड़ सकती है जो आपको ध्यान में देनी चाहिए। साथ ही साथ हम आपको इस वीडियो में दोस्तों GMP के बारे में बात करें कि ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो एंड तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को। तो पहले बात कर लेते हैं इसके रिस्क फैक्टर के बारे में। तो लोढ़ा का EPS financial year 20 में था 18.46। EPS का मतलब होता है दोस्तों अर्निंग पर शेयर। पिछले 3 सालों में था 30.52। फाइनेंशियल ईयर 21 में लॉस हुआ है, मतलब EPS negative है। दूसरा जो रिस्क फैक्टर है वो है रेवेन्यू। फाइनेंशियल ईयर 21 में ऑलमोस्ट 1/4 हो गया है। ये कोविड का इम्पैक्ट है, ऑब्वियस सी बात है, तो इसको देखा जा सकता है। तीसरी चीज़ है जो प्राइस रेंज जो रखा गया है इस ipo का, यानी कि 483 से 486 रुपीज़ पर शेयर जो है इशू प्राइस। तो इनकी पीयर्स जैसे गोदरेज प्रॉपर्टी के शेयर 1300 रुपये पर शेयर में बिक रहा है, वहीं लोअर एंड में सनटेक रियलिटी का 280 रुपये पर शेयर की रेट में बिक रहा है। मतलब इस सेक्टर में wide range of price fluctuation है इंडिविजुअल कंपनी के, तो इंडिविजुअल कंपनी के परफॉर्मेंस पे डिपेंड करेगा कि उसका प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। चौथा पॉइंट है दोस्तों कि पेंडेमिक का इम्पैक्ट अब तक गया नहीं है, इसलिए लॉसेस बढ़ सकते हैं। और ऑब्वियस सी बात है, आजकल आप देख ही रहे हैं कि मार्केट पे दोबारा से कोविड केसेस बढ़ रहे हैं और उसका इम्पैक्ट आपको मार्केट पे दिख ही रहा है। और अगर ये फिर से थोड़े से और केसेस बढ़े और कहीं कहीं लॉकडाउन इम्पोज हुआ और इस ipo की लिस्टिंग के दौरान अगर ये इम्पोज होता है, अगर कुछ ऐसी वैसी न्यूज़ आती है और इसकी वजह से मार्केट फ्लक्चुएट करता है डाउन साइड में, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसका ipo पर भी इसका असर आपको देखने मिलेगा। जो पांचवा रिस्क फैक्टर है कि लोढ़ा के अगेंस्ट बहुत सारे कोर्ट केसेस चल रहे हैं। सबसे सीवियर एलिगेशन इनके अगेंस्ट है क्वालिटी कंट्रोल को लेकर, मतलब इनके प्रीमियम क्वालिटी हाउसिंग कॉम्प्लेक्स से पुअर क्वालिटी का रॉ मटेरियल यूज़ किया गया है। ऐसे बहुत सारे कंप्लेंट्स हैं। इन सब कंप्लेंट्स एंड निगेटिव को छोड़कर लोढ़ा के पास एक strong distribution and proven track record है। क्या ये ipo का अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा? आपको क्या लग रहा है अपने कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि इसको आप सब्सक्राइब करने वाले हैं या नहीं करने वाले हैं, वो ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब बात करते हैं इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की, GMP इसका क्या चल रहा है। तो अगर मैं बात करूँ GMP की, तो दोस्तों इशू प्राइस है 483 से 486 के आसपास का, और उसके अगर GMP आप देखेंगे तो आज की डेट में जो कि 6 अप्रैल को मैं बता रहा हूँ, तो करीब 20-25 रुपये चल रहा है, यानी कि इशू प्राइस से करीब 4-5% GMP इसका अभी दिख रहा है, GMP rate 4-5% दिख रही है। तो और मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोविड केसेस राइज हुए तो इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव GMP अभी नहीं चल रहा है कि इसको आप सिर्फ GMP देखकर इसमें पैसा लगाते हैं तो बिल्कुल ये वैसा ipo नहीं है कि जिसमें आपको पैसा लगाना चाहिए। बाकी अब अपने ये सिर्फ एक एजुकेशनल वीडियो है, एक रिव्यू वीडियो है। तो अगर आपको दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए ये था हमारा आज का ipo के रिव्यू का वीडियो। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you so much दोस्तों, गुड डे।